नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। साथ ही आगामी नववर्ष 2022 के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। राशिफल सटीकता से जानने के लिए जन्म चंद्र राशि और जन्म लग्न राशि ऐसे दोनों राशिफल अवश्य देखिए। अर्थात आपकी जन्म चंद्र राशि या आपकी जन्म लग्न राशि मकर है तो ये वीडियो आपके लिए है। वर्ष 2022 सभी के जीवन में परिवर्तन लाने वाला है, क्योंकि अप्रैल 2022 में वार्षिक राशिफल की दिशा निश्चित करने वाले शनिदेव, बृहस्पति और छायाग्रह राहु केतु राशि परिवर्तन करने वाले हैं। इसलिए सर्वप्रथम वर्षफल निश्चित करने के लिए इन प्रमुख ग्रहों की चर्चा करेंगे और अंत में अन्य ग्रहों के गोचर फलों का प्रभाव समयानुसार जानेंगे, इसलिए अंत तक बने रहिए। इसके साथ ही सभी से निवेदन है, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबाइए। मकर राशि वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति का कुंभ राशि गोचर वर्ष 2022 में 12 अप्रैल तक आपकी राशि से द्वितीय भाव में जारी रहेगा। इस कालखंड में आप अपनी पारिवारिक जिम्मेदारी निभाने में व्यस्त रहने वाले हो, इसके लिए खर्चे भी होंगे। इस कालखंड में आपके परिवार में कोई नया मेहमान आ सकता है। संतान प्राप्ति का योग है। आपकी अपने आर्थिक स्थिति में सुधार लाने की कोशिशें जारी रहेंगी। धन संपत्ति में वृद्धि होगी। कर्जे से मुक्ति मिलेगी। अगर स्वास्थ्य की शिकायत चल रही है तो इस समय में दवाइयां असर करेंगी और स्वास्थ्य में सुधार आएगा। शत्रु पराजित होंगे। नौकरी में पदोन्नति होगी। बेरोजगारों को नौकरी मिल सकती है। दीर्घकाल से अटका हुआ या किसी को उधार दिए पैसों की वसूली हो सकती है। पैतृक संपत्ति प्राप्त हो सकती है। बीमा क्षेत्र से धनलाभ हो सकता है। अचानक कहीं से धनलाभ होने की संभावनाएं हैं। किसी भी तरह की अनिष्ट स्थितियों से छुटकारा मिलेगा। व्यवसाय में वृद्धि होगी। व्यवसाय से संतोषजनक लाभ होगा। सार्वजनिक जीवन में पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। मान सम्मान होगा। 13 अप्रैल के बाद बृहस्पति आपके तृतीय भाव में अपनी स्वराशि मीन राशि में वर्ष के अंत तक गोचर करने वाले हैं। इस कालखंड में यात्राएं संपन्न होंगी। यात्राओं पर खर्चा होगा, लेकिन यात्राएं लाभदायी सिद्ध होंगी। भाई बहनों से, पड़ोसियों से रिश्तों में सुधार आएगा। भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। अविवाहितों को विवाह के मनपसंद प्रस्ताव प्राप्त होंगे। कुछ के विवाह की बातचीत पक्की होगी। व्यापार के क्षेत्र में विस्तार होगा। लाभदायी टेंडर कॉन्ट्रैक्ट प्राप्त होंगे। वाद विवादों में, स्पर्धाओं में सफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली का दौर चलेगा। घर में मंगल कार्य संपन्न होंगे। धार्मिक कार्यक्रम में, आयोजनों में सहभागी हो सकते हैं। धार्मिक संस्थानों पर धार्मिक स्थानों पर यात्राएं संपन्न होंगी। इस कालखंड में भाग्य का साथ रहेगा। आमदनी बढ़ेगी। अपेक्षाओं की पूर्ति होगी। जान पहचान बढ़ेगी। मित्र परिवार में वृद्धि होगी।
शनिदेव वर्ष 2022 में 18 अप्रैल तक और बाद में 12 जुलाई से वर्ष के अंत तक मकर राशि में ही रहने से आपकी साढ़े साती इस वर्ष भी जारी रहेगी। इसलिए ये बीच के ढाई महीने छोड़े तो कुछ क्षेत्र से आपकी दिक्कतें जारी रहेंगी। संघर्षमय परिस्थितियों का सामना करते हुए आप अपने आप को मजबूत स्थिति में लाने के लिए परिश्रम जारी रखोगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आर्थिक स्थिति में स्थिरता रहेगी, मानसिक चिंताएं लगी रहेंगी। आपके भाई बहन, पड़ोसी वगैरह आपसे नाराज हो सकते हैं। यात्राएं कष्टदायक रहेंगी। प्रयासों में कमी महसूस होगी। दाम्पत्य जीवन में कुछ तनाव रहेगा। जीवन साथी का अस्वास्थ्य आपकी चिंता बढ़ा सकता है। व्यापार में दिक्कतें जारी रहेंगी। आपके परिश्रम से आप व्यवसाय में कुछ अच्छा करोगे। नौकरी में लाभ होगा। नौकरी ढूंढने वालों को नौकरी मिलेगी। 29 अप्रैल से लेकर 11 जुलाई तक वर्ष 2022 के बीच के ढाई महीने शनिदेव कुंभ राशि में गोचर करेंगे। इस छोटे से कालखंड में नौकरी के कारण धन लाभ होगा। जमीन जायदाद का लाभ हो सकता है। आर्थिक स्थिरता बनी रहेगी। आप अपने परिवार के लिए कुछ समय निकालने वाले हो। जमीन जायदाद के व्यवहारों में कुछ गड़बड़ियां होने की आशंका बन रही है, इसलिए सचेत रहने की आवश्यकता है। आपके सुख चैन में, मानसिक शांति में कुछ समय के लिए उथल-पुथल हो सकती है। कुछ स्थितियां आपको भ्रमित कर सकती है। आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। गलती से किसी को कुछ बोल दिया तो वो आपके लिए परेशानियों का सबब बन सकता है। मित्र परिवार आपसे नाराज हो सकता है। आमदनी में दिक्कतें होंगी। ज्यादा अपेक्षाएं करना ठीक नहीं होगा। निराशा हाथ लग सकती है। 11 अप्रैल तक राहु आपकी राशि से पंचम भाव में तो केतु 11वें भाव में बने रहेंगे। इस कालखंड में आप संतान पक्ष की ओर से चिंतित रहोगे। शेयर मार्केट, लॉटरी जैसे क्षेत्र से भले ही आपको पहले कुछ मिला हो, लेकिन इस कालखंड में सावधानी बरतनी आवश्यक है। विद्यार्थियों का पढ़ाई से ध्यान भटक सकता है। मंत्र तंत्र विद्याओं में आपकी रुचि बढ़ेगी, वही आपकी आमदनी भी बढ़ेगी। मित्र परिवार में कुछ कमी महसूस होगी। अपेक्षाओं की पूर्ति के लिए आप प्रयासरत रहोगे। 12 अप्रैल के बाद राहु मेष राशि में, मतलब आपके राशि से चतुर्थ भाव में, तो केतु तुला राशि में, यानी आपके राशि से दशम भाव में प्रवेश करेंगे और वर्ष के अंत तक यथावत रहेंगे। इस कालखंड में आप जमीन जायदाद से संबंधित किसी भी तरह के कोई व्यवहार कर रहे होंगे तो आपको सचेत रहने की आवश्यकता होगी। कुछ गड़बड़ियां हो सकती है। कुछ गलत लोगों के संपर्क में आने के कारण आपकी सोच भटक सकती है। आप चिंताओं से ग्रसित होंगे। तो केतु की स्थिति के कारण व्यवसाय में वृद्धि होगी, लेकिन इसके लिए आपको परिश्रम करने होंगे। इस तरह वर्ष 2022 में आपके जीवन में क्या हलचल होने वाली है, इसे समझ सकते हैं। अब अन्य ग्रहों के गोचर फलों को समयानुसार जानते हैं। वर्ष की शुरुआत आपका उत्साह बढ़ाने वाली रहेगी।
मध्य जनवरी से फरवरी के महीने में अति उत्साह में आपके खर्चे बढ़ेंगे। आप अपने शौक पूरे करने के लिए खर्चा करोगे। विदेश संबंधित व्यवसाय से लाभ होगा। साथ ही दाम्पत्य जीवन में संघर्ष रहेगा। कुछ अस्वस्थता बढ़ेगी। स्वास्थ्य की चिंता हो सकती है। मार्च में पारिवारिक चिंताएं बढ़ेगी। कुछ पारिवारिक जिम्मेदारियां निभानी होगी। अपनी इच्छा पूर्ति के लिए आप गलतियां कर सकते हैं। इसी से आप में चिड़चिड़ापन रहेगा। इसका असर दाम्पत्य जीवन पर पड़ेगा। जीवन साथी का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है। अप्रैल पूर्वार्ध में माता पिता के कारण चिंता रहेगी। नौकरी में बदलाव के लिए संघर्ष होगा। जमीन जायदाद के कारणों से रिश्तों में तनाव बढ़ेगा। रिश्ते बनाए रखने में आपकी कोशिशें गलत दिशा में हो सकती है। इस समय में आपको बड़े बुजुर्गों की सलाह अवश्य माननी चाहिए। अप्रैल में ही जमीन जायदाद या पैतृक संपत्ति के व्यवहार में महत्वपूर्ण दस्तावेजों में कुछ गड़बड़ियां हो सकती है, जिससे आपकी सुख शांति भंग होगी। रिश्तेदारों से ही आप उलझ सकते हैं। आपकी सूझबूझ से आप जीवन, दाम्पत्य जीवन में चल रहे विवाद सुलझा लोगे। मई महीने में आप व्यावसायिक प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहोगे। घर परिवार में सुख शांति के लिए पूजा पाठ का आयोजन हो सकता है। धार्मिक यात्राएं संपन्न होगी। जीवन में सकारात्मक बदलाव भी आएगा। मई से जून मध्य तक आप अपनी इच्छा पूर्ति के लिए घर में सुख सुविधा प्राप्ति के लिए प्रयासरत रहोगे। इसी समय में आप अपने आप को समस्याओं से घिरा हुआ भी महसूस करोगे। जून उत्तरार्ध में प्रेम संबंध मधुर होंगे। शत्रुओं पर प्रभाव बनाए रखोगे। नौकरी व्यवसाय से संतुष्ट रहोगे। निजी निवास के विषय में कुछ गड़बड़ियां रहेंगी। माता के कारण चिंता रहेगी। जीवन साथी से मतभेद हो सकते हैं। जुलाई पूर्वार्ध में नौकरी मिल सकती है। जुलाई और अगस्त में जीवन साथी से मतभेद के कारण विवाद बढ़ सकते हैं। प्रेम संबंधों में दरार भी आएंगी। पारिवारिक विवाद बढ़ेंगे। पिता का या वरिष्ठों का विरोध रहेगा। विरोधियों से संघर्ष करना पड़ेगा। इन्हें सुलझाने के लिए आप सभी तरह के हथकंडे आजमाओगे। परेशानियां होंगी लेकिन सफलता भी मिलेगी। स्पर्धाओं से लाभ होगा। अगस्त में ही कुछ सचेत भी रहना होगा। भरोसा टूट सकता है। ओवर कॉन्फिडेंस से नुकसान हो सकता है। शेयर ट्रेडिंग में रिस्क लेने से बचिए। नौकरी व्यवसाय में दिक्कतें आएंगी। मध्य अगस्त के बाद संपूर्ण सितंबर में भाग्य का साथ मिलेगा। नौकरी व्यवसाय में सुधार आएगा। पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। यात्राएं लाभदायी रहेंगी। उच्च शिक्षा में यश प्राप्त होगा। गौरव होगा। मान सम्मान बढ़ेगा। शेयर ट्रेडिंग में बड़ा लाभ होगा। अक्टूबर मध्य से नवंबर मध्य के कालावधि में शत्रु पराजित होंगे। नौकरी में लाभ होगा। नौकरी में वरिष्ठों की नाराजगी दूर होगी। व्यावसायिक अड़चने दूर होंगी। व्यावसायिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। खर्चे भी बढ़ेंगे। यात्रा में बाधाएं आएंगी। नवंबर मध्य से दिसंबर मध्य तक के कालखंड में व्यवसाय में वृद्धि होगी। नौकरी ढूंढने वालों को नौकरी मिलेगी। कर्जे के, किराए के लेन देन के व्यवहारों में भी फायदा होगा।
अपेक्षाएं पूर्ण होंगी। दिसंबर उत्तरार्ध में विदेश संबंधों में दिक्कतें आएंगी। स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। संतान के लिए खर्चे होंगे। इस तरह मकर राशि वालों के लिए वर्ष 2022 में ग्रहों के संकेत मिल रहे हैं। आप सभी को वर्ष 2022 सुख समृद्धि एवं स्वास्थ्यवर्धक हो, इसी शुभकामनाओं के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद।